एक बात कान खोल कर सुनरो तुम दोनो मैं जेवी का रिष्टा जफर से कर चुकी हूँ एक महीने के अंदर अंदर चादी होगी अगर इस हुसन आरा ने इंकार किया तो एक नहीं जाएगी तुम दोनों निकलोगी समझी खर में मत खुसना निकल जाए आपसे फिर जी आपको अल्ला का वास दबाफ कर देजे तुझसे कहरो ना तुब बीच में मत बोल कोई जरूद नहीं अम्मी आपको यह सब करने की खुदा नहीं है यह जो मुझसे सब कुछ सीन लेगे तो मर जाओंगा मैं अगर आप कहें तो फिर साफ से मैं आपके बेटे के सिफारिश कर दूँ वो मेरी बात कभी नहीं टालेंगे रात को तो इसमें जो हरकत की है मेरे साथ उसके बात तो मैं इसके पास सो भी नहीं सकती इसका बस अब एक ही इलाज रह गया है मेरे पास इसे सारी रात यहां हमारे पास गुजारनी हूँ पाक बीबी जी क्यों आजाते हो मेरी रस्ते में तुम बार बार हैं जी बाहर जाने का रस्ता तो यही है जी और मैं अंदर जाने का रस्ता ढूंड रहा हूं जी पतानी जी अंदेरे में टक्रे मारता तर रहा हूं बस पर पाक बीबी जी आप मुझे इस तरह से क्यों देखती हूं जी? बुजदिल हो तू और नई जी नई कसम फीर पाक की जी जान हतेली पर लेके गुंटा हूं जी जिस दिन से मैंने आपको नजरे बर के दिखाएं पाक बीबी जी आप इस तरह तुना ना करें न जी मेरा दिल फट जाएगा जी आप क्यों रोते हूं तुम बहरूपिय हूं बहरूपिय तो हूं जी पर एक ही रंग चड़ाना चाहता हूं पर बेबस हूं जी मुझे पसंद करते हो या हर नर्की से ऐसी ही बाते करते हो जी नहीं जी नहीं और खड़े-खड़े मेरी सांस रुप जाएजी अगर मैं इस तरह करता हूं तुम एक फोन दो और रात को मुझे इस नंबर पर कॉल करना हूं पकड़ों से मैं अन्तिजार करूगी है ठीक जी अब जाएँ अब जाएँ अब जाएँ तुम जानती हो तुम क्या कह रही हो हाँ जेबी मैं अच्छी तरह से जानती हो और मैंने बहुत सोचा इस बारे में इसमें हरजी क्या है जफर जैसा भी सही वो बहुत पसंद करता है तुमें और शादी करने के लिए मरा जा रहा है उसने वादा किया है कि वो शादी के बाद सारे गलित काम छोड़ देगा उसने वादा किया और तुमने यकीन कर लिया तुम्हारी शादी से दो एक साल पहले से वो इन नशों में मुबतला है इतने सालों में नहीं छोड़ा तो मेरे लिए छोड़ देगा पहाना उसका इलाज हुआ है और फिर मैं भी तो हूँ यहाँ पे तुम्हारे आसिफ भाई भी और अमा तो तुम्हें कितना पसंद करती है अप मैं समझी आखर बात क्या है कौनसी बात आसिफ भाई ने तुम्हें मेरी शादी जफर से ना कराने के बदलेना तलाग की दंकी दिए है ना नई से बीब ऐसा क्यों करेंगे वो अपने घर्स के लिए मुझे चीर भाड़ कर खाना चाहती हो नहीं जेबी बस आगे और कोई बात नहीं मैं जो कह रही हो तुझसे थोड़ी देर के लिए घर चला आप मुझे तुझसे जरूरी बात करनी है नहीं अमीन अभी नहीं आसकता भी घराओंगो तो खामखा में तमाशा होगा वो मैं खुद देख लूगी बहुत परिशान और करम सिर्फ थोड़ी देर के लिए कह रही हो अच्छा नाम भी कलाजाब मुझा कहां ठेरे वे हो है एक दोस्त उसकी तरफ की निया नबर है तुमारा जी इससे ही बात होगी है बाप से जरा जल्दी में उम्मी बाद में बात हो तुम से अल्ला आप्रेस जोट अब बकवास हैं मेरा कोई तालुक नहीं है इस तरहें की फजूलियात से हम तो आपको अच्छी तरह जानते हैं पीड़ जी मगर वो शंक बड़ा अडियल टट्टू है अडियल टट्टू है तो आप किस काम के है एक अडियल टट्टू आपके काबू में नहीं आ रहा है तो उतार दें ये पेटी बेटी अब ताना तो ना दें पीड़ जी हमें आपकी खिदमत का ख्याल नहोता तो बहुत से हैसाब यहीं चुकता कर देते और भाई ना मैं उस आदमी को जानता हूँ ना उसकी चोकरी को जानता कूँ भाग गए होगी किसी बंडे के साथ अपने किसी यार के साथ मेरे पास तो दोचार बार आई यह दमवं करवाने के लिए मैं उसी وقت समझ गया था बहाना कर रही है दम का बहाना है किसी के साथ भागना चाहरी है तो मैंने निकाल दिया उसे आप से ज़्यादा कश्फ वाला कौन होगा मगर हुजूर हमारे हालाद का भी ख्याल क्या करें जानता हूँ आपके हालाद भी लेकिन आज के बाद इस तरह का कागज मेरे पास नहीं आना चाहिए हुजूर आप फिकर ही ना करें हम तो हैं आपकी खिन्मत के लिए चाबर जी अरे इसकी क्या दूरत थी हुजूर अच्छा हुजूर इताजब के पिरसाब चाहिलाओं आपके लिए अर्ण आपके लिए अर्ण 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 अम्मा अर्ण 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 वो तेरी बेहन का मत्धा ठीक हुआ या नहीं? अम्मा बात तो की है मैंने उससे समझने में शायद थोड़ टाइम लगेंगा उसा अर्ण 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 तेरी खिजर लिखवाकर लाई हूँ एक दिन सोई तो सोती ही रह जाओंगे आराम से रहोगे तुम सब जा जाके अब समझाओ उसे अर्ण बरी मासूं बरी परती अर्ण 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 हलो जी, पाग बीबी जी सलाम बीबी जी इतनी देर से क्यों फोन किया तुमने ? आपने मुझसे कौन से जूरुरी बात करने थी बीबी जी हां तो इसलिए फोन करने को कहा था कोई गपे नहीं हांक नहीं थी तुम से मुझे हुकुम करें पाग बीबी जी मैं सुन रहा हूँ सामने तो बड़ी उची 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 बाते करते हो अब क्यों बोलती बंद हो गई है बस बीबी जी सोचता हूँ कहीं कोई गुस्ताखी ना हो जाए जी और अगर मैं चाहूँ कि तुम से कोई गुस्ताखी हो जाए तो जी भी बीजी तो क्या यह तुम्हार आखरी फैसला है आखरी भी और यकीनी भी मैं उस भंगी चर्सी जफर से शादी नहीं करूँगी जाओ तो जाके अपनी खड़ू सासाद लालची शौन को बताओ और मैं? मैं क्या करो? वही करो जो हमेशा से कट्पी आई क्या मतलब? मतलब निभा करो यार अगर तुम्हें उन से जादा अपना ख्याल होता तो आज सुम इन लोगों से पीछा चुड़ा चुकी होती अब अपने साथ मुझे कुर्बानी का वक्रा मत बनाओ अपने साथ मुझे करो आई कर दो कर दो कर दो कर दो hoe कि अ कि ए पक्यों न Candice , अपक क्यू न के ज़िकिती देखो करम ने एक बार तुम्हें जान से माने की कोशिश किये न तो फिर तुम्हें अपनी जान की इफाज़ित के ख्याल से सही लेकिन अपने कमरे का दर्वाज़ा लॉग करके सोने चौई है न आप यहां क्या कर रही हैं यह अपसे पूछ सकती हूँ कुछ बता दिया तो फिर तुम पिर साब से चाल लगा कर जोड़ दोगी और कहीं कहीं अगर उन्होंने मुझे भी घर से निकाल दिया तो मेरा तो दूसरा घर भी नहीं है जो यहां से निकल जाने के बाद मैं वहां चली जाओं पिर साब से बंद के आई थी पीचे की सारी कश्ट नचल का। मेरा ये मतलब नहीं था और वैसे भी काना मिलाई को मैंने घर से निकल वाया पिर साब को वैसे उस पे घुष्जा था मैंने तो बस इक बात कर दी और पीर साब भड़ उठे तुम अब ही उन्हें जानती का हूँ वो गुसा तो उनके रगों में लहू की तरह दोड़ता है और पीर साब का गुसा अल्ला माफी में मैं जानती हो फर्खंदा आप आभी मुझे से बहुत नाराज है मैं तो इस गर में प्यार और महबबत के साथ रहना चाहती थी लेकें मैं तो कुछ तिन अकेले फ्रेट में नहीं थी न तो मुझे बहुत डर लगता था वहां पर अच्छा मैं चलती हूँ तुम्हारा में को आपने बताया नहीं आप मेरे कमरे में क्या कर रही हैं ऐसे ही मेरे दिल गपरा रहा था बाहर टहल रही थी केक साय तुम्हारे कमरे के दर्वाजे के बाहर देखा तो चले आई अब तुम्हारां करो और हाँ दर्वाजा लॉग कर लें कर दोना तुम्हार है कर दो प्रवाजी है कर दोना रही बाहीं कर दोना विल गपरा बताया नही थी कर दोना है तब शेब साइमा झाल तेरी तबियत तो ठीक है, अब तो तू पहले से बहुत अच्छी लग रही है, बाबजी का ती अब तावीस तो पहना हुए ना? हाँ, तावीस पहना हुए है, शुकर अल्ला का मैने तेरी आवास तो सुनी, तब यद भी अच्छी लग रही तेरी पहले से, और इंशालला जल्दी ठीक हो जाएगी, पहले की तरह दिल तो नहीं घपरा रहा, सर में दरब तो नहीं हो रहा, अब लकुर ठीक लग रहा है, ब अमा, शक्त ठंडे पानी से नहाने को बहुत दिल चाह रहा है, काफी दिनों से बारिश भी नहीं हुए, अब की बार बारिश होगी न, तो खोब नहाँगी, हाँ, हाँ, क्यों नहीं, बारिश तो अल्ला की रहमत होती है, अमा, मुझे क्या हुआ था, चल छोड़, कुछ नहीं हुआ था, अब अल्ला के हुक्म से तु ठीक हो जाएगी, तुझे एक खुश खबरी सुनाओ, क्या, जफरी की इस हफते शादी है, है, हाँ, जफरी की शादी है, कौन से माबा बंदे हैं, जो अपनी बेटी से चर्सी हो दे रहे हैं, ऐसे नहीं क्याते बेटा, तेरा भाई, बस दरा सा नश्य ही है न, लेकिन उसमें कमी क्या है, अब तो उसने वादा किया है, कि वो चर्स भी छोड़ देगा, साल में दस महिने के वादे यही करता है, कि छोड़ दूगा चर्स भी न, उसने कभी छोड़ी, कभी यह नहीं छोड़ेगा, वो अपनी सेबी है न, सेबी से उसका निकाह है, तो जल्दी से ठीक हो जड़ धूलकी रखेंगे, सब को बुलाना खूब रौनक लगाएंगे, ठीक हो मैं, दर्द क्यों हो रहा है था, हाँ, ठीक हो जाएगा बिल्कुल, बस ये तावीस पहने रहना आप, कितना जोर दिया था मैंने पीड साप पर, कि इस लड़की का जल्द से जल्द कहीं रिष्टा कर दो, कहीं गरबर ना हो जाए, मगर उन्हें अपने एश कुछ सोचने दें तब ना, सिर्फ एक बार मेरे कहने पर ये करके देख लो, अगर बात ना बनी तो बेशक अगली बार ना जाना, एक बार भी नहें जाओंगी, और मेरे सामने ये जाहिलों वाली बातें नहीं किया करो, मुझे बिल्कुल नहीं पसंद, जहालत की बात नहीं है, अल्ला के नेक बंदें ये, जिन्होंने अल्ला की कुर्बत हासल करने के लिए, कितनी महनते की हैं, ये तुम और मैं सोच भी नहीं सकते, औल्या अल्ला को तो मानती हो ना, वो एक अलग बात है, मगर ये जाहिल पीर फकीरों को नहीं मानती है, खुदा के अजाब से डरो तुम, तुम्हें या मुझे क्या पता कि अल्ला के कितने प्यारे बंदें, और तुम्हारे ये गुस्ताहाना कलमे हमें किस अजाब में गिरिफ़तार कर सकते हैं, कितना कच्छा ही मान है तुम्हारे, साइमा की हालत देखी थी ना, कोई कह सकता था अब हो ठीक हो जाएगी, तुमने तो उसका जुनून खुद देखा था जब वो अम्मा को मारने लगी थी, लेकिन फिर देखा, सिर्फ एक बार पीर साब के डेरे पर हाजरी थी है, और वो बिल्कुल भली चंगी हो गई है, एक बात कहूं अगर तुम्हें घुसा ना आए तुम्हें घुसा ना आए तो, फिर क्वोल्टी बात ही करनी होगी यह किन, हो सकता है तुम आइन ड्रामा करे हैं, जिन चड़ाना कोई मुश्किल बात नहीं है, मैं तुम्हें अभी चड़ा के लिखाओ, बखवास नहीं करो, क्या मतलब बखवास नहीं करो, आइडिया बुरा नहीं है, ना हींग लगे ना पिटकरी, और रंग भी जबरदस्ता है, क्या भूलती हो, क्या मतलब? मतलब ये, कि अगर मेरे उपर साया होता है, तो तुम्हारी जमीला खाला मुझे अपने बेटे के लिए कभी पसंद नहीं करेंगी, फजूल बाते नहीं करो जेबी, पिट जोगी किसी दिन मुझसे, इस तरह की बात सोचना भी नहीं, जब कवारी लड़कियों के ऐसी हवा बन जाती है तो, उनकी सारी जिंदगी मुसीबत में गुजरती है, और तुम्हारे साथ तो मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगी, अच्छा चलो, पीर साब के डेरे पर भी जाना है और उनसे मशवरा भी करना है, ऐसा तोड करेंगे कि अम्मा के दिल से बिलकुल यह ख्याल निकल जाएगा, चलो, मैं नहीं जाएंगे, उर तो चलो मेरे साथ, क्या मुसीबत है, छोडो ना, मैंने नहीं जाना मैं, हक अला, हक अला, हक अला, हक अला, अला, पंजड़ा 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 से वलक ना रहा है दिली, याली, लोटा लगा कसके, अश्याबाश है श्याबाश, सुबाहन ल्ला, बिस्म ल्ला, मैं देख रहा हूँ, तुमसे बहुत खुश्यादर आ रहा है तो, अला, वे खुश क्यों ना हूँ, बड़े पीर साब की उर्स की तयारी हो रही है, वे हजरत पीर के सामने पहली बार मैं तमाल डालूँगा, हक अला, हक अला, हक अला, हक अला, लेकिन, ये मुझे उर्स की तयारी से कुछ ज्यादा ही लग रहा है, लेकिन, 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 वो तुझे जो समझना है, समझ, मेरा तो अंदर बाहर सब एक है, वो पीर साब के लिए तो मेरी जान कुर्बान, मेरी जिंदगी कुर्बान, है, हक मौला, या अली, और गोटा सरी लगा वे बंका, हक अला, हक अला, हक अला, हक अला, हक अला, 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 हैदर, मुशीबतों का एक पहाड़ है इसके सर पर, माबाप तो रहे नहीं, तो यह मेरे पास ठहरी है तो, सब कुछ क्यूं दोहरा रही है, जो हम पहले से जानते हैं, तेरे पास रहरी है तो इसका सहारा बन, दोस्त बन इसकी, तुश्मन क्यूं बनती हैं? नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता हम उनके नहीं मिलनी है, मेरी खातिर भी नहीं कर सकते, हर छोड़कर जाना मसले का हल नहीं है, तुम्हारे अब्बा घुस्से के चितने भी तेज सही, लेकिन उनको बहुत बुरा लगे गई यह, लेकिन अमी अब्बा ने बिला वज़ा, मुलाजिमों के सामने धक्के देकर नकाला मुझे, अगर आप मुझे अपनी कसम नहीं देती ना, तुमर्गर भी इस घर में नहीं आता मैं, करम, बेटा मेरी एक बात याद रखना, कभी अपना मुकाम नहीं छोड़ना, चाहे कोई तुम्हें जितना भी वरगलाने और हिलाने की कोशिश करे, एक बार अपने मकाम से हट गए ना तुम, तो फिर सारी उमर सर पटकते रहोगे, मगर अपना असल मकाम कभी दुबारा हासिल नहीं कर सकोगे, मुझे देखो, इस घर में दो दो ओरते तुम्हारी और मेरी जगा लेने के लिए पर तोल रहे हैं, मैं भी अगर लट जगड़कर नराज होकर चली जाओंगी, कौन मेरे पीछे आएगा, मेरी जान, तुम एक लौते वारिस हो पीर साब के, ठंडे दिमाग से गौर करूँ, कुछ भी हो जाया में, मैं अब इस घर में वाबस नहीं होगा, और प्लीज, मुझे अबबा से माफ़ी माँगने का मत करिएगा, तो, क्या करोगे तुम, नौकरी तुम्हारी चली गए, इस पूरे शहर में इस तालीम के साथ, तुम ढंकी कोई नौकरी हासल नहीं कर सकते, लिखवा लो मुझे तुम, क्या लगता आपको, मेरी नौकरी अबबा ने चुड़वाई है, अपने बाप के अस्रो रसूख से तुम अच्छी तरह वाकिफ हो करो, खौफ जदा कर रही है मुझे, नहीं, समझा रही हूँ, अपने बाप के साथ सुला में ही तुम्हारी बेतरी है, भले उनकी गद्दी ना संभालो बेटा, लेकिन ये घर तो ना छोड़ो, लेकिन अम्मी ये घर मैंने नहीं छोड़ा है, अब भूल रही है मुझे इस घर से निकाला गया है, तो क्या फर्क पड़ता है, अच्छा सुनो, मेरी बात खौश से सुनो, ध्यान से समझो, अम्मा मुझे माफ करना, मगर मुस्तकिल उसको अपनी दुकान पर निरसे, चार दिन में जमा जमाय कारोबार चर्श में उडाते हैं, भाई है वो तुम्हारा, मैं बाज आया ऐसे भाई चारे से, पहले भी बहुत डस पहुचा चुका है मुझे, अच्छा, तो ये दो चार दिन में तुम ताहिरा और जेबी को कैसे मनाऊगे, उनको कहां पता चलेगा वो दुकान पर बैठाय के ने, माँ अच्छा बाब नाराज मत, अरे किसमती खराबे नाराज क्या हो ना, बाबा जी की तावीजों की करामात से चार दिन में तुम्हारी दुकान चमक उती, साइमा ऐसी होगी जैसे उसे कभी कुछ हुआ ही नहीं था, ये तीसरा काम भी सोचा था के हो जाएगा, तो बाबा जी के आस्ताने पर लंगर चड़ाऊंगे, उनके डेरे पर हाथ रखके कसम खाओ, और मुझे बताओ कि इसमें मेरा कितना फाइदा है, तुम्ही दोनों भाईयों की जिंदगी सवर जाएगी, यही सोचा था था ना मैने, तुम्हारी बीवी की, साली की, अरे मेरा क्या है, एक लड़की अपनी जिंदगी में, अल्दा को मन्जूर हुआ तो उसकी शादी कर जाओंगी, बसुम्हारी आपकी सारी बात है ठीक, वगर जफल जैसी चीज जो है, वह सुदरने वाली नहीं है, पहले कितना पैसा खर्च किया उसको, बगर फिर वही, दो मेने बाद फिर चरस, चार दिन में वह क्या कर लेगा, दू-चार दिन बाद जुमा है, उसका निकाह है, माम, अचा ठीक है, उसको समझागे भेजिये का, अगर इस बार कोई गड़बढ हुई ना, तो भरे बदार उसको इतने जूते मारूँगा कि उसको समझ में आ जागी, उल्टा पुलिस में भी दे दूँगा उसको, अचे जबस, अपना दिमाग ठंडा रखो, वह तयार हो रहा है, उसे साथ लेकर जाओ दुकान पर, अब लेकर भी जाओ, भेज दीजेगा उसे, अरे जफर जल्दी तयार हो जाओ भाई जा रहा है दुकान पर, इसकी तयारी में भी पूरा गंटा लगेगा, गड़की बे आसरा है, बे घर है, मुशीबतों का एक पहाड़ है इसके सर पर, माबाब तो रहे नहीं, यह मेरे पास ठेहरी है तो, सब कुछ क्यों दोहरा रही है जो हम पहले से जानते हैं, तेरे पास रहरी है तो इसका सहारा बन, दोस्त बन इसकी, तुश्मन क्यों बनती? मेरे पैरों में मजबूरी की बेड़ियां डाल रखी है मेरी सास और मेरे शोहर ने, मैं इतनी बार आई आपके पास के खुदा आपकी सुन लेगा पीर साब, और मेरी गोधरी हो जाएगी, लेकिन इसी बात की धमकी दिये इसकी शादी के लिए, और वो लड़का हर तरह का नशा करता है पीर साब, आवारा है, निखट्टू है, मैं कैसे अपनी बहन सोम्दू से, पीर साब बेयकीनी है इसके दिल में, लेजाए इसे यहां से, और आज के बाद इसे इस आस्ताने पर कभी मत लेकिया ना, पीर साब, बेयकीनी है इसके दिल में, इसे ना हम पर यकीन है और ना हमारे इल्म पर, और ऐसे लोगों के लिए मेरे आस्ताने पर कोई चगा नहीं है, पीर साब, मैं माफी मांगती है आप से, ना समझ यह जानती नहीं है, जान लेगी ना, आज के बाद सब कुछ जान लेगी तू, याद रखना सब कुछ जान लेगी, माफ कर दे से पीर साब, जाओ, अन्दे है क्या, देख कर नहीं चल सकते? मौतरमा मैं तो देख कर चल रहा हूँ, आप दोड़ी चल आरी है आप से आपी जाओ, पीर के पैर पक्ड़ोगी क्या जाके? तूम बार जाके बैठो, मैं पीर साब से बात करके आते हूँ, कहने कु रह क्या किया है? सब तो गह डालाउन हुनौे, चलो अब! अगर आपको देरे पर यकीन नहीं है तो यहां कर रही है? मैं यहां को शुक से नहीं आया हुँ तो मेरी बेहन की जाहलाना सोच है पीर साहब अला के बहुत करीब आप कौन है? जी मैं यह जो नहीं पहले दफ आया हो यह बस एक वह श्की इंचलाई है अब अब अंदर जा अरजी पेश करूँ या इसे चलाजाऊ है जाना है जाना है तो जाए जाए जाना है वैसे आप अंदर से आरहे हैं ना शकल से पड़ी लिखी लिगती है अब आपको क्या लगता यह मुझे इंफदूलियात में कोई दिचस्ति नी है सुने वह अपनी बहन को तो साथ लेते जाए अकले चोड़ जाएंगी उन्हे अच्छा नहीं लगनेगा अ कि अपर वाई दिचस्ति वाएंगी उन्हें अ इंगार फजह ज़ेती है यह जख़ी आपको कि इंगे है वह लेको तोस्ति ही उन्हें पुर्ट से भईज़, झाल्क झाल्ड़ साथ लिग्स, क्षड़ प्रिए भाष लिए्स, और्क्र वाएंगी, जब क्स्ति आर गंगी तुम्हें बना कियाता ना कि जब तक निकाह ना हो जाए, जेवी को लेकर कही बाहर जाने की जरूरत नहीं, और तुम फिर आवारा गर्दी करने निकल गई, अम्मा, क्या अम्मा, अच्छा अब सब कुछ में ही बता हूँ, तुम दोरों तो बहुत मासूम हो, अब इसे माई कौन सी माईों, किस का निकाह, किस किसम की बातें कर रही हैं, आप मुझे तो बताएं, सुभान अन्न बे खबरी की, तुम्हारे निकाह और माईों की बात कर रही हूं मैं, बताया नहीं बी बनो अपनी इस मासूम और भोली-भाली बेयन को, या हमें खुआर करने का सोचा ह ये तमाचा खड़ा करके, बेहतर है आप अपने मुझे से खुद बताएं, मैं आपके मुझे सुनना चाहती हूं, वा, इस जुम्हे को तुम्हारा निकाह है जफर के साथ, सुन लिया ये मस्जिद में ऐलान करवाऊं, ऐलान तो मैं करवाऊंगी, आप जानती है ना, लड उसे कोई जब दस्ती नहीं कर सकता, सुन लिया आप में? मैंने कुछ नहीं किया अबा, मैं खुदा ना खासता आपकी वीवी की जानने ले ये खुशिश क्यों करूँगा अबा, मैं तो कभी वाँ गया भी नहीं हूँ, फिर भी में माफी मांगता हूँ अपसे, इसलिए नहीं कि मैंने कोई गलती किया, सिर्फ इसलिए है कि, दिल दुकाया ना बेलें को, अबा मैं जानता हूँ अब तकलीफ में, इसलिए तो मैं खुदा आए, ना, खुद नहीं आया है तु, तिरी मान ने जो तेरी मिननते की हैँ, इस वज़ा से आया है तु, वरन्ना मेरे खूद में कितनी सरकशी, कितनी बगावत है मैं अच्छ तरह की तरह जानता हूँ, तो बाप के सामने ऐसे ही जुकने waala नहीं है बिटा मैं यह भी जानता हूँ कि तेरे दिल में क्या तू फान उठ रहा है। क्या सोच रहा है, क्य이 सोच रहा है कि बाप को 8-10 सुनाओं और चलता ही अब मैं सच में आपसे माखना नही आप तरी नौकरी चली गई है ना शिर्फ दो महीनें तो किया समझता आप किया समझता नहीं जाली पीड़ है तो समझता है कि मुझे किसी बात की खबर नहीं है और सुन ले करम वारत मेरी बीवी है तो सिर्फ मेरी बीवी नहीं मेरे रिष्टे से तेरी माँ भी है उसकी इज़त उसका इहतराम करना अब तुम पर वाजब पाइंदा मैं उसके साथ किसी किसम की कोई पत्तमीजी और पत्तेजी भी परदाश नहीं करोगा जेबी जेबी देखो मैं जानती हूँ तुम गुस्से में हो लेकिन तो ठंडे दमाग से सोचो मेरी बात सुन तो लो तुम तो तुम्हारा घर बच जाएगा मेरा बोज भी तुम्हारे सर से हच जाएगा मेरी मा का मकान बेच के अपने शोहर को और उस चर्सी सफर को देना चाहती हूँ साइमा के शादी भी भारी जहिस के जरीया हो चाहेगी मेरी सिर्फ एक हामे तुम्हारे घर का हर मस्ता चुपा रहे है यही समझाओ कि ना मुझे नहीं जेबी अगर तुम जानती हो मैं कुछ नहीं जानती और कुछ नहीं जानना चाहती इन मतलब ही खुदकरस और बेहिस दों के साथ रह रहे के तुम भी इनके जैसे होगई अपने मतलब के लिए मेरा गला भी गोड़ सकती हो बस कर तो जेबी और कितना गिराओगी तुम मुझे मेरे कहने से कुछ नहीं होगा तुम उससे पहले ही बहुत गिर चुकी हो इतना नीचे कि मैं तुम्हें जुकर देख भी नहीं सकती सेबी तुम बहुत गुस्से में हो और कुछ भी समझनी रही हो मैं खुसे में हूँ पागल नहीं हूँ समझी तुम अपने बुरे भले का खूब चानती है और मेरी सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैं अपना घर चोड़के तुम्हारे घर आ गए मैं जा रही हूँ और अब मुझे कोई नहीं रोक सकता सेभी मेरी बात सुनो तुम तुम इस घर से क्या इस कमरे से भी कदम नहीं निकाल सकती जब तक तुम्हारा निकाह नहीं हो जाता और जुम्ह को तुम्हारा निकाह है जब तक मरो इस कमरे में तुम चलो मेरे साथ अम्मा पढ़ी सड़ती रहो इस कमरे में जुमे तक सुनो बशीर तुम यही रुको मैं अपनी एक जानने वाली से मिलकर आती हूँ और पीर साब का फ़ोन आया तो उन्हें बिल्कुल नहीं बताना कि हम कहा है जी बहुत बेटर बेगम साबा समझ गया उन्हा मैं अंदर आसकती हूँ किसलिए फो मज़े तुम से कुछ बात करनी है मगर मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी और वैसे भी आप जिस मकसद के लिए इस घर में आये थी वो मकसद तो पूरा हो चुका है अब हम सब से आपकी दोस्ती हो या नाराज़गी इससे आपका क्या मतलब सिर्फ इस लिए कि दोस्ती और अच्छी तालुका से घर का माहौल अच्छा रहता है हमारे घर का सुकून बर्बाद करके अब खुद सुकून चाहिए आपको आपकी वज़े से मेरे भाई को घर से जाना पड़ा आपको क्या लगता है अब मैं दोस्ती करूँगी आपसे नेवर आप जा सकती है यहां से जाएं यहां से बेतर होगा खातून के आप पहले अपना तारुफ करवा दीजे ताकि आपके आने की वज़ा समझ सके हम यह जरूरी नहीं है क्या मतलब? मतलब यह के मेरा तारुफ आपके लिए बेफाइदा है मैं यहां जो बात आपको बताने के लिए आई है उसके लिए तारुफ पे माने है खातून प्लीज खुल के बात करें आप कहना क्या जा रही है अच्छा आप तश्रीफ तो रखें आईए बैचिए बैचिए शुक्रिया जी खातून फर्माईए एक गलास ठंडा पानी अगर मिल जाता तो पानी प्लाओं अस्लमे भाईसाब मैं आपसे अकेले में बात करने आई थी जी आप राविया के वालेद है आप रावियो कासे जनती य। वो इस वक्त जहां है मैं उस सिलसे में बात करने आई जी खातून प्लीज बताईए ना के राविया कहा है इस वक्त मैं चलती और सुनिए मेरा जिकर नहां है खातून नहीं जी बात तो सुने जाए यह पानी खातून अरे हो गया अमा कैसी बाते कर रही हो ऐसे कि ठोड़ी होता है। यह अग्रैन निकाह के वागत उसने मना कर दिया फिर मानेगी वेटा मानेगी कैसे नहीं मानेगी मैंने बंदबस्ति ऐसा किया है कच्छी गोलिया नहीं खेली है जमीला ने अरे अम्मा क्या कर लोगी, उसारा दिन घर बेटी दरवादा पीट रही होती है, और मौले वालों ने पूछना शुरू कर दिया, पहले साहिमा ने कमशोर मचा रखा था, थोड़े दिन सबर कर लो, सीधी उंड़ी से घी निकल आएगा, आखिर मेरा बच्चा अभी तक बच यह क्या है, खोल कर तो देख, और दाद दे अपने मा के जहन की, तलाग नामा, तुझे पहले पता था, पता था ने, मेरे जंदेगी में आने से पहले, तो अच्छी तरह जानती थी, कि हम जैसे गदी नशीनों की जिन्दगी में, आने के बहुत से रास्ते हैं, वापसी का कोई रास्ता नहीं, तू क्या हर वक्त इस कमरे में नमाजें सजदे कर रही है, तुझे किसी ने तमीज नहीं सिखाई कि खुदा आगे बाद चोहर को सजदा करना चाहिए, मन कर ये टक्करे, मैं कह रहा हूँ, राभ्या नमाज तोड़ दे, अरुव पिस उत्ता लुष नहीं, वापसी कि खुदा इसे हैं, वापसी नहीं सेच्टा आगे रही हैं,